ऑल राइट गाइस, दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं आप लोग किस तरीके से Google Map के सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। यहां पर देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूं, ये मेरा मैप है, आप लोग के भी मोबाइल फ़ोन में इस तरह की दिखाएगा। सर्च में जाइएगा तो यहाँ पर आप लोग को बहुत प्रकार का आपका सर्च हिस्ट्री दिखाता है, मतलब जितना भी आप लोग सर्च किए होंगे पास्ट में वो सभी आप लोग को यहाँ पर सर्च हिस्ट्री दिखाता है। अगर आप लोग इसे हटाना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं, परमानेंट डिलीट करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं मैं आपको बताने वाला हूँ। बेसिकली ये करना काफ़ी आसान है, मैं आपको बता देता हूँ जो मेन तरीका है, जो ओरिजिनल तरीका है वो। सबसे पहले आप लोग को अपने Google Map को खोल लेना है और यहाँ पर आपको प्रोफाइल वाला आइकन दिखाता है, प्रोफाइल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को सारा डिटेल दिखाता है, जिस भी आप लोग ईमेल से चला रहे हैं, जिस भी प्रोफाइल से आप लोग Google Map चलाए होंगे यहाँ पर आपको दिख जाएगा। इसे आप लोग अलग भी कर सकते हैं, बस रहने देना यहाँ पर आपको। उसके बाद नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाता है सेटिंग का, आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत प्रकार का ऑप्शन दिखाता है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाता है मैप हिस्ट्री का, देख सकते हैं आपको मैप हिस्ट्री पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग मैप हिस्ट्री पे क्लिक कर दीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग को पूरा हिस्ट्री दिखा दिया जाएगा, जितना भी आप लोग सर्च किए होंगे वो आप लोग को यहाँ पर दिखा दिया जाएगा मैप हिस्ट्री में। अब यहाँ से आप लोग मैनुअली भी डिलीट कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए मुझे ये डिलीट करना है तो इस पर क्लिक कीजिएगा, डिलीट पे क्लिक कीजिएगा, डिलीट हो जाएगा। ये वाला है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये डिलीट हो गया। तो यहाँ पर आप लोग इस तरीके से भी यहाँ पर बड़ी आसानी से डिलीट कर सकते हैं। एक और ऑप्शन है, मान लीजिए आप सोचते हैं कि भैया एक ही बार में सब डिलीट हो जाए, वो भी ऑप्शन है। तो यहाँ पर आपको डिलीट का ऑप्शन दिखाता है, इस पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं दो चार ऑप्शन आपको दिखाता है। अगर आप लोग चाहते हैं जितना भी आप लोग आज Google Map पर सर्च किए हैं वो सब हिस्ट्री डिलीट हो, तो यहाँ पर आप लोग डिलीट टुडे का कर सकते हैं। डिलीट कस्टम रेंज पे क्लिक करके आप किस डेट के बीच डिलीट करना चाहते हैं वो डेट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग ऑल टाइम का डिलीट ऑल टाइम का इस पर क्लिक करके आप लोग ऑल टाइम का भी डिलीट कर सकते हैं। साथ साथ एक और ऑप्शन इसमें दिया गया है, ऊपर में देखिएगा ऑटो डिलीट का ऑप्शन दिखाता है, इस पर क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पर आप लोग समय सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से कस्टम भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर तीन महीना, अठारह महीना, छत्तीस महीना, मतलब कि ऑटोमेटिक कितने दिन में आप लोग का हिस्ट्री ऑटोमेटिक डिलीट होता रहे वो यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। बट मैनुअली सबसे अच्छा है, आप लोग मान लीजिए कि ये हिस्ट्री आप लोग डिलीट करना चाहते हैं, इस पर क्लिक कर दीजिए, डिलीट हो गया। इस पर क्लिक कर दीजिए, डिलीट हो गया। देख सकते हैं अब बहुत आसान है। तो इस तरीके से बड़ी आसानी से आप लोग Google Map हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।